Hello hello and welcome everyone, welcome to channel. तो क्या हाल है जी, आज हम पढ़ने वाले हैं pani ki kahani. अब यार ये बड़ा लंबा चैप्टर था, मैंने सोचा क्यों ना इसको आपको summary की फॉर्म में पढ़ा दिया जाए। अब फुल चैप्टर पढ़ने में हमको बहुत टाइम लगता है, वहीं पे हमने सारी चीज़ों को बड़ी अच्छी summary की फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया है, सो दैट आपके लिए भी समझना बहुत ईजी हो जाए और आप फटाफट अपने एग्जाम में अच्छे से अच्छा स्कोर कर पाओ। तो चलो बिना किसी देरी के आज का चैप्टर शुरू करते हैं। pani ki kahani क्या है, pani ki kahani, तो चलो शुरू करते हैं। तो कहानी की जो शुरुआत है कैसे होती है? कहानी की शुरुआत होती है जब लेखक ने बताया कि बेर की झाड़ी से मोती सी चमकती पानी की एक बूंद उनके हाथ में आ गई। ओहो, ज़्यादा हो गया, थोड़ा सा जूम हल्का सा कम करते हैं एंड परफेक्ट, अब अच्छे से दिख रहा होगा। ठीक है, उनके हाथ में आके गिरी और उनकी दृष्टि उस बूंद पर पड़ते ही वो रुक गई। जब उन्होंने जैसी उस बूंद को देखा वो रुक गई। अब लेखक कहते हैं कि थोड़ी देर बाद उनकी हथेली से सितारे, सितार के तारों की सी झंकार सुनाई देने लगी। उनके हाथ में से सितार के जो तार होते हैं ना, सितार एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, उसकी झनकार सुनाई देने लगी। ध्यान से देखने पर मालूम हुआ कि पानी की वो बूंद दो भागों में बट गई है और अब दोनों, दोनों ही हिल हिलकर ये स्वर उत्पन्न कर रही हैं। ध्यान से देखा तो पानी की जो एक बूंद थी अब वो दो अलग-अलग बूंद में बन गई है और आपस में ये आवाज़ क्रिएट कर रही हैं। लेखक को ऐसा मानो लगा जैसे मानो वो बोल रही हैं। लेखक को क्या लगा? जैसे वो बोल रही हैं। अब देखो ऐसे अलग-अलग दो हो गई थी, तो मैंने तीन फोटो बना दी आपके लिए। लेखक ने यहाँ पर पानी की बूंदों का मानवीकरण किया है। मानवीकरण यानी कि इंग्लिश में बोलते हैं पर्सोनिफिकेशन, यानी कि किसी अन मतलब नॉन लिविंग चीज को ऐसे राइट लिख, ऐसे लिखना जैसे वो रियल में है, जैसे वो कुछ बोल सकती है, समझो। तो इसे कहते हैं मानवीकरण करना। उसके बाद लेखक उन बूंदों से बातें करने लगते हैं। ओस की बूंद अपने बारे में बताती हैं कि वे लेखक की हथेली पर बेर के पेड़ से आ गई हैं। वह लेखक को ये भी बताती हैं कि बेर के, बेर के जो पेड़ हैं, पेड़ है ना, उनकी जड़ों के रोएं उस जैसी असंख्य छोटी-छोटी बूंदों को धरती से खींच लेते हैं और फिर उनका उपयोग उन्हें बाहर फेंक देते हैं उपयोग करके। उन्होंने ये बताया कि ये पेड़ पे कहाँ से आई। पेड़ की जो जड़ें होती हैं वो पानी को सोख लेती हैं और वहाँ से ऐसी बहुत करोड़ों बूंदें होती हैं। पानी की बूंद बेर के पेड़ से अत्यधिक नाराज थी। पानी की बेचारी बूंद बहुत गुस्सा थी उस पेड़ से। क्यों? वो कहती हैं इस पेड़ को इतना बड़ा करने के लिए मेरी जैसी कितनी लाखों बूंदों ने अपनी कुर्बानी दे दी। लेखक उसकी बात जोड़कर सुनते हैं, मतलब बहुत ध्यान से सुनते हैं। उसके बाद बूंद बेर के पेड़ की जड़ों द्वारा पानी को खींचा जाना और उनका प्रयोग अपना खाना बनाने के लिए करना और अंत में पेड़ के पत्तों के छोटे-छोटे छिद्रों से बाहर निकलकर आने की अपनी कहानी लेखक को बताती हैं। यानी कि वो पूरा आपने Class 6 में पढ़ा था ना, क्या फोटोसिंथेसिस का जो पूरा प्रोसेस होता है जिसमें कैसे वाटर जो है पानी से ऊपर जाता है फिर वाटर किसके लीव्स के थ्रू बाहर निकल जाता है। तो उसमें सोचा जा रहा है कि अगर पानी कोई इंसान होता, मतलब पा-, इंसान नहीं, पानी अगर लिविंग होता तो वो कितना गुस्सा होता ना इस बात से। बताओ, पेड़ उसको यूज करके फेंक देता है, वेरी बैड ना।
और साथ में फिर ये भी बताती हैं कि सूरज के ढल जाने के कारण अब वो भाप बनकर उड़ नहीं सकती, क्योंकि अब देखो सूरज नहीं है, सूरज होता है तो गर्मी होती है और गर्मी होती है तो वो भाप बनकर वेपर बनकर ऊपर चली जाती है, बट अभी सूरज नहीं है तो वो उड़ भी नहीं सकती, इसीलिए वो सूरज के आने का इंतज़ार कर रही हैं। लेखक उसे आश्वासन देते हैं कि अब उनकी हथेली पर बिल्कुल सुरक्षित हैं। वो उसको बोलते हैं कि तुम टेंशन मत लो, मेरे हाथ पे तुम एकदम सुरक्षित हो। इसके बाद पानी की वो छोटी सी बूंद लेखक को अपनी उत्पत्ति की कहानी बताती है कि कैसे वो बनी थी। तो बूंद बताती है कि जब हमारे पूरे ब्रह्मांड में उथल-पुथल हो रही थी, अनेक नए-नए ग्रह और उपग्रह बन रहे थे, यानी कि बहुत सारे प्लैनेट्स बन रहे थे, यानी ब्रह्मांड की रचना, यानी कि ब्रह्मांड बन रहा था, तब मेरे दो पूर्वज कौन, हज हाइड्रोजन यानी कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। यहाँ पे कितनी ब्यूटीफुली साइंस को यूज करा है ना। पानी हमारा क्या होता है, एच टू ओ, यानी कि हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन, राइट। तो उसने बताया ये दोनों सूर्यमंडल में आग के रूप में मौजूद थे। उसने बताया जब दुनिया शुरू हुई तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों आग के रूप में प्रेजेंट थे और सूर्यमंडल यानी सोलर सिस्टम में लगातार अपने निश्चित मार्ग पर चक्कर काटता रहता था। ये जो सूर्यमंडल है उसमें ये जो हमारे प्लैनेट्स हैं ये निश्चित रूप से चक्कर काटते थे। लेकिन एक दिन अचानक ब्रह्मांड में बहुत दूर सूर्य से लाखों गुना बड़ा एक प्रकाश पिंड दिखाई दिया। यानी कि एक दिन बहुत दूर सूरज से लाखों गुना बड़ा, सोचो इतना बड़ा एक प्लैनेट दिखाई दिया। <clears throat> ये प्लैनेट बड़ी तेजी से सूर्य की ओर बढ़ रहा था। उसकी आकर्षण शक्ति से हमारा सूर्य भी कांप रहा था, यानी कि उसका ग्रेविटेशनल फोर्स इतना ज़्यादा था कि हमारा सूरज भी कांप रहा था। ऐसा लग रहा था कि वह सूरज से टकरा जाएगा, मगर वो सूर्य से सहस्त्रों मील दूर से ही दूसरी दिशा की ओर निकल गया। मगर क्या हुआ, वे सूरज से बहुत लाखों किलोमीटर दूर से ही दूसरी तरफ मुड़ गया, परंतु उसकी भीषण आकर्षण शक्ति के कारण सूर्य का एक भाग टूटकर कई छोटे-छोटे भागों में बट गया। मगर उसकी ग्रेविटेशनल फोर्स बहुत ज़्यादा थी, इसकी वजह से सूरज से कुछ बहुत बड़े टुकड़े गिरकर बाहर आसमान ऐसी यूनिवर्स में उड़ने लगे। उन्हीं में से एक टुकड़ा हमारी पृथ्वी है और उसी से क्या बने, उसी से बने प्लैनेट्स। उन्हीं में से एक टुकड़ा क्या है हमारा ये प्लैनेट जिसका नाम है पृथ्वी। ये ब्रह्मा प्रारंभ में एक बड़ा आग का गोला था, स्टार्टिंग में ये भी सूरज से निकला था तो एक आग का गोला था। लेकिन लेखक ने बूंद से प्रश्न किया कि अगर पृथ्वी आग का गोला थी तो तुम पानी कैसे बनी। अब ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है भाई, पूरी अर्थ अगर आग थी तो तुम पानी बनी कैसे? तो बूंद ने जवाब दिया, अरबों वर्षों में धीरे धीरे पृथ्वी ठंडी होती चली गई। मतलब बहुत करोड़ों साल लगे पृथ्वी ठंडी हुई और मेरे पूर्वजों ने आपस में रासायनिक क्रिया कर मुझे पैदा किया। यानी कि मेरे जो पूर्वज थे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, इन दोनों ने केमिकली रिएक्शन किया और फाइनली क्या बनाया, वाटर, यानी कि एच टू ओ। इस तरीके से मैं बनी।
पैदा होते समय मैं भाप के रूप में पृथ्वी के चारों ओर घूमती थी। जब मैं पैदा हुई थी तब मैं भाप के फॉर्म में थी। pani ki kahani है ना ये, पानी कैसे बना, भाप थी उस समय, रियल वाटर नहीं था, तो वो आसपास बस घूमती थी। फिर धीरे धीरे ठोस बर्फ में बदल गई, धीरे धीरे बर्फ बन गई। फिर लाखों वर्षों बाद सूर्य की किरणों, किरणें पड़ने और गर्म जल धारा से मिलने के कारण मैं पानी में परिवर्तित हुई। यानी कि फिर सालों बाद जमी हुई बर्फ जब सूरज को दिखी तब वो पानी बना। बूंद कहती है कि नमक से भरे समुद्र में बहुत ही, बहुत ही अनेकों, क्या अनोखा नज़ारा था। उसने बताया कि जब वो समुद्र से भरे, जो समुद्र होता है जिसमें नमक से भरे समुद्र में थी, तो बड़ा अनोखा नज़ारा था। वहाँ एक से एक अनोखे जीव भरे पड़े थे, जैसे रेंगने वाले घोंगे, घोंगे होते हैं ना स्नेल, जालीदार मछलियाँ, कई कई मन भरी, क्या कई कई मन भारी कछुए और हाथों वाली मछलियाँ आदि। ये सारी वहाँ पे अजीब अजीब जानवर थे। और समुद्र की अधिक गहराई में जंगल, छोटे गिठने व मोटे पत्ते वाले पेड़ भी उगे थे। उसने बताया कि जमीन पानी के नीचे ना जंगल भी हैं, वहाँ पर पहाड़ियाँ, गुफाएं और घाटियाँ भी थीं जहाँ आलसी और अंधे अनेक जीव रहते थे जो ऊपर ही नहीं जाना चाहते थे। ये रियलिटी है, हमारे यहाँ सच में ऐसा है। बूंद लेखक को आगे बताती है कि समुद्र के अंदर से बाहर आना भी आसान काम नहीं था। समुद्र से बाहर निकलना इजी थोड़ी है। उसने समुद्र से बाहर आने के लिए कई कोशिशें की। कभी चट्टानों में घुसकर बाहर निकलने की कोशिश की, तो कभी धरती के अंदर ही अंदर किसी सुरक्षित जगह से बाहर निकलने की कोशिश की। ऐसी तमाम कोशिशों के बाद अंततः ज्वालामुखी के निकट पहुंच गई। कहाँ पहुंच गई? ऐसी एक वोल्केनो के पास पहुंच गई। ज्वालामुखी की गर्मी के कारण वो फिर से भाप में परिवर्तित हो गई और आसमान में उड़ गई। अब ज्वालामुखी की गर्मी की वजह से वो अगेन वेपर में कन्वर्ट होकर आसमान में उड़ गई। फिर बादल रूप में परिवर्तित होकर दोबारा बरसकर ज़मीन में आ गई। फिर बादल में कन्वर्ट होकर वो वापस बारिश के थ्रू नीचे आ गई। ज़मीन में आने के पश्चात नदी के रूप में बहने लगी, आके नदी में बहने लगी। तभी एक नगर के पास एक नल द्वारा उसे खींच लिया गया। तभी पानी कहाँ कहाँ जाता है, लोग नल चलाते हैं और उसमें उसको निकल गई। महीनों तक नलों में घूमने के बाद एक दिन नल के टूटे हिस्से से बाहर निकल आई और बेर के पेड़ के पास अटक गई। उसने क्या बताया, ऐसे ही महीनों तक नलों में घूमने के बाद वो फाइनली एक बेर के पेड़, पेड़ के पास आके अटक गई। अब सुबह होने तक का इंतजार कर रही है ताकि वह दोबारा भाप बन सके। और सूर्योदय होते ही ओस की बूंद धीरे धीरे घटी और देखते ही देखते लेखक की हथेली से गायब हो गई और पूरा चैप्टर हो गया खत्म। फटाक से कमेंट करके बता दो वीडियो कैसी लगी, अच्छे समझ में आया कि नहीं, है ना। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और जिस बच्चे ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, वेरी बैड, फटाक से चैनल को सब्सक्राइब मारो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and मौज मस्ती करते रहिए।